जब पीया घर छोड़ कर गई थी तो मुन्ना की हालत बहुत खराब हो गई थी मुन्ना की आंखूं से आंसू रुख ही नहीं रहे थे पीया के जाने के बाद आंश के लिए मुन्ना को संभाल पाना बहुत मुश्किल हो रहा था अंश अपने पंक फैला के दिखा था तब भी मुन्ना नहीं हस्ता था अंश पीया के बिना अपनी आखें भी टिम्टिमा कर मुन्ना को नहीं दिखा सकता था लेकिन मुन्ना चाहें कुछ भी अंश क्यों न कर ले बिचारा चुप ही नहीं हो रहा था घरवालों की गोद में भी मुन्ना को शांती नहीं मिल रही थी जब वो अपनी मा पिया के पास गया था दो पल को तब जाकर वो खुश हुआ था लेकिन वहाँ पर वो अपने पापा को मिज़ कर रहा था अब जब मुन्ना की मा पिया घर लोटाएगी सोंबार के एपिसोड में तो मुन्ना को लग जाएंगे पंक मुन्ना को लगेंगे खुशी के पंक हालांके उसके पापा के पास तो जादूई पर हैं लेकिन मुन्ना के ये खुशियों वाले पर भी किसी जादूई पर से कम नहीं होंगे मुन्ना पूरे घर में खुशी से दौड उठेगा और मुन्ना की ये खुशी देखकर हमें उमीद है कि मुन्ना के फैन्स भी बहुत खुश होने वाले हैं शोर में फाइनली कुछ अच्छा देखने को मिलेगा पूरी फैमिली हैपी फैमिली बन जाएगी लेकिन क्या मुन्ना इस फैमिली को कुछ रहने देगी और सवाल का जवाब हमें से उब बार के एपिसोड मिलेगा सब्सक्राइब करें हमारा चैनल TOP NEWS जस्ट फर यू TOP NEWS की रिपोर्ट